बोडियर सेस्ता करिशू डेखर रस्तित्रिवबब आतायच करी गुरुत्तपुना खबर्टे महथता जन्वार सेस्ता करिशू नरेंदो मुदिये हब देखर प्रधान मंती इजमें धे एंडियर हम्खोडियो डोलर नेतारूपे हकल वे सिकार करिशे नरेंदो मुदि नरेंदो मुदि के डेखर प्रधान मंती हिसा पे बिसरार कथा उल्लेक करिशे प्रतितु खबरे महथतार के होत्या जन्वार सेस्ता करिशू रुटतपुना खबरेता ब्रेकिंग निवसे महथता रेंदो मुदिये हम्खोडियो डोलर नेतारूपे हमध्धन लाफ करिशे नरेंदो मुदिये। कर इसे नरेंदो मुधिये प्रधनमुंति हो भॉ रस्थाच सिंगर प्रस्थाब खमोट्थन जनाले एंडियर खंखडे और एंडियर खंखडे जलोर नतार प्रधन लाफ करिले मोदिये गृुतापुना खबर्तमुख्तर जन्त सस्था करि शू एंडियर खगल नतारे आडियर प्राय खै आरो मुधियर पद़र बबे। परधनमंति पड़र बबे। मुधियर नाम पस्थाव मॉकोन्घ्णऺ जनाई शनाई से नेधिस कूमारे खबन्टरल भबे हमाठ्धन जनाई से संद्रबाभू नाइडवे जड़ देखर रास्निते प्रकार गरम हुया सिल खबन्ग्रभी कोई कोई दॉक्तर मंतित्तो कोई बारे बारे प्रस्ना उथ्थपिता हुई सिल प्रस्ना उथ्थपिता हुई सिल रभोखे खट खबर्ट्वागी संद्रबाभू नाइडवे हो नितिश कुमारे हो खख़को लेप्रथान मंति नूथ मुधी के नरेंद प्रथान मंति इसा पे नरेंद वुधी के विसोरार कथ उठको लेख कोई से एन्दियर होंखोड्य दोलर नेता रुपय खमोठ्ठन लाफ कृुषे मोदिये एन्दियर प्राय होकोलू नेतारे खमोठ्धन लाफ करिषे नरेंदमुदये गुरुतापुण खमोटे मुध्टा जन्वर सस्ता करिशु प्रधान मंती पदर्बबबे बिस्तेशन करएंगे तो देखेंगे कि एंडिय का जो लोग दिखते हैं न, उसमें एक कॉमन चीज नजर आती है और वो है गुड गवर्नन्स इन सबने अपने-अपने समय में, अपने-अपने कारकाल में जब-जब जहां सेवा करने का मोका मिला है गुड गवर्ननस इस देश को दिया है और इस पकार से एंडिय एक प्रकार से एंडिय कहते ही गुड गवर्ननस यह अपने आप परियायवाची बन जाता है साध्यों हम लोगों के सभी के कारकाल में चाहे मैं गुजरात में रहू हो और रहा हूँ या बाबु हमारे आंदर में रहे हो या नितिजिने के लिए भरपुर सेवा कि हो हम सब के अंदर केंदर बिंदु में गरीब का कल्यान के अंदर सथ रहा है और देश ने एंडिये के गरीब कल्यान के गूड गवर्णनस के दस साल को देखा है इतना नहीं हैं मैं कह सकता हूं देश ने से जिया है जनता जनारणने सरकार क्या होती है सरकार क्यों होती है सरकार किसके लिए होती है सरकार कैसे काम करती है इसको पहली बार अनुभव किया है बरना जनता और सरकारों के बीच में एक खाई की व्यवस्था ही बनी हुई थी हमने उसको पाट दिया है हमने सबका प्रयास का मंत्र देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए चरितार्थ करके देखा है साथियो एंडिये सरकार में हम अगले दस साल में मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूँ अगले दस साल में गुट गवर्नांस विकास नाहरीकों के जीवन में क्वालिटी अप्लाइट और मेरा व्यक्तिक अद्रूप से एक बहुत बड़ा ड्रीम है मैं लोग तंत्र की सम्रूद्वी को जब सोचता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि सामान्य मानवी के जीवन मेंसे और खास करके उनके जीवन मेंसे सरकार की दखल जितनी कम हो उतनी लोग तंत्र की मजबूटी और आज के टेक्नोलोजी के यूग में बहुत आसानी से हम वरना एक दिन में दस काम हो तो दस अलग-अलगो सारी चीज़े मांगेगे हम बड़लाब चाहते हैं गुड गवरनन्स का ये भी एक महत्वकून पहलू है देगे हम विकास का नया अध्याय लिखेंगे गुड गवरनन्स का नया अध्याय लिखेंगे जनता जरारदन की भागीदारी का नया अध्याय लिखेंगे और सब मिलकर के विक्सीज भारत के सपने को साकार करके रहेंगे साथ यह एंडी एक मैं और मैं अगर विस्तार से कहूं तो सदन मैं किसी भी दल का कोई भी जड़ प्रतिनीदी होगा मेरे लिए सब बराबर है जब मैं सबता प्रयास की बात करता हूँ तो मैं सदन में भी चाहिए वो लोग सभा हो या राच सभा हो हमारे लिए सब बराबर है और यही एक बाव है जिसके गारण तीस साथ से एंडी एलाइंस मजबूती के साथ आगे बढ़ा है अपना पराया कुछ नहीं है सब को गले लगाने में हमें कभी कोई कमी नहीं रखिये है उसी का परणाब है कि जनता का विश्वास भी जीत पाते हैं साथियों हमने दोहजार चोवीस पर जिस टीम भावना से काम किया है और ग्रास रूट लेवल पर किया है सिरफ फोटो आप के रदान ने तक मिल करके हाथ हिलाएं और फिर तुम तुमारे रस्ते में मेरे रस्ते सा नहीं ग्रास रूट लेवल तक सबने मिल करके यह जो काम किया है और उसी ने हमें और्गेनिक एलाइंस का सामर्त दिया है एक दूसरे का सहयोग किया है हर किसी ने यहीं सोजा जहां कम वहां हम अगर तो कम ही है तो मैं आऊँगा मैं मैंनत करूँगा लेकिन तुम्हें कमी नहीं रहने दुगा जहां कम वहां हम यहर कारकरता ने जीकर के दिखाया है और तभी तो जीत आती है साथियों कभी कभी मैं कह सकता हूँ कि हमारा दस साल का अनुभव है भारत के हर खेत्र का और भारत के हर नागरिक का जो एस्पिरेशन्स हैं रीजनल एस्पिरेशन्स हैं बे और नेशनल एस्पिरेशन्स इसका एक अतूट नाता होना चाहिए इसके बीच में हवा तक गुजर न सके इतना जुड़ा होना चाहिए तब देश आगे परता है साथियों इस सुनाओ मैं मैं कुछ उलेख जुरू करना चाहूँगा जो मेरी नजरी से मेरे देखा है दक्षीड भारत में एंडिये ने एक नई राजनीती की नीव मजबूत किया अब देखे काना टकाएं टेलंग रहा अब यवी तो उनकी सरकारे बनी थी लेकिन पल भर में ही लोगों का विश्वास तूट गया ब्रह्म से लोग बार आ गए और एंडिये को गले लगा दिया करनाटक और तेलंगना में दोनों जगा गया साथ यो तमिल नाडू मैं तमिल नाडू की टीम को भी बशाई देना चाहूँगा और वहां हमारा एंडिये समूब बहुत बड़ा भी है जिस तेजी से एंडिये का वोटशेर बढ़ा है वो साप साप संदेज दे रहा है कल में क्या लिखा हुआ है साथ यो पूडिचेरी हो केरला अब केरला हमारे सेंक्रो कारकरतों के बलिदान हुए है UDF हो या LDF हो शायद हंदुस्तान के राजनीतिक जीवन में है इतना जुल्म एक विचार धारा को लेकर के जीने वालोगों पर हुआ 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 तो सिर्फ मैं कह सकता हूँ केरल में हुआ है जम्मु कश्वीर से भी ज़्यादा हुआ है उसके बावजुद भी सामने कहीं विजय नजर नहीं आता था उन्होंने परिश्यम की पराकास्था में कभी पीछे नहीं रहे पीडियां खपा दी पीडियां खपा दी और आज पहली बार साँसद में केरल से हमारा प्रतिनी भी बन क्या है साथियों अरुनाचल में हमने लगातार हमारी सरकार बनती रही है और भारी समर्थन से बनती है सिक्किम्मे भी हमारे एंडिया की सरकार करीब परी क्लीन स्वीप के साथ अरुनाचल क्लीन स्वीप आंद्र मैं अब बाबु को पूछ रहा था बोले हिस्टोरी के लिए सबसे हाइस पुत्तरी है और जो यहां दिखता है ने पवन यह पवन ने यह आंदी है आंद्र ने इतना बड़ाज हमारे प्रति जन्मत दिया है हिंदुस्तान के लिए एक सामान्य मानवी की विकास की जीजी विशा है उसका प्रतिम है और महाप्रभु जगनाथ और मैंने अनुभव किया हमेशा मैं हमेशा मानता हूँ इस्वर के नेक रूप होते हैं लेकिन जब मैं भगवान महाप्रभु जगनाथ जी को याद करता हूँ तो मैं हमेशा मानता हूँ यह गरीबों के देवता है और वहाँ जो क्रांती रूप पन्राम आया है मैं इसे एक रिबोलुशन देख रहा हूँ और मैं इसके साथ कह सकता हूँ कि विख्षीज भारत का हमारा जो सपना है आने वाले पचीश वर्थ पहले मैंने दस साल कहा था यह मैं पचीश साल कह रहा हूँ आने वाले पचीश सांग महाप्रभु जगनाज जी की कृपा से उड़ी सांग देश की विकास यात्रा के ग्रोथ एंजिन पर की एक होगा साथियों हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे मैं तो अपने काम में कुछ बेस्त था बाद में फॉन्फे नहराज चुरू हो गए तुम मैंने किसी को पूछा यार ये तो फीक है आकड़े माकड़े तो मुझे ये बताओ कि इवियम जिन्दा है कि मर गया क्योंकि ये लोग ताय करके बैठे थे कि भारत के लोगतंत्रों लोगतंत्र की प्रक्रियाटे प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए और लगातार इवियम को गालिज देना और मुझे तो लगता था कि साइद इस बार वो इवियम की अर्थी निक्याश जुलूस निका लेंगे लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए इवियम ने उनको चुप कर दिया ये ताकत है भारत के लोगों से ये ताकत है भारत के निस्पता की ये भारत है भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंतर की चुनावायों की और मैं मानता हूँ कि ये आशा करता हूँ कि पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुनाई देगा लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरुआ करीए लेकिन के सुत्रे के सब्बाव बहुत कावब है आप देखिए चुनाऊ के समय मैंने पहली बार देगा शायद हर तीसरे दिन इलेक्शन कमिशन के काम में रुकावाट आएं इसके लिए सुप्रीम कौर्ट के दरवाजे खट-खट आए गए बाती बाती के अप्लिकेशन और एक ही टोली थी और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास हैसे लोग सुप्रीम कौर्ट का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रियास करते रहे और चुनाऊ आयोग की ताकत का ये बड़ा हिस्सा अदालतों में इस पी कबर्स में चुनाऊ के पी कबर्स में यानि कितनी निराशा लेकर के इस लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाऊ के कोई भी परणाम आए हम दुनिया के सामने भारत को भी बड़ाम कर लें ये शडियंतर का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माफ नहीं करेगा साथियों इंडी गड़बंदन वाले जब ये इवी इनका विरोध करते हैं तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूँ मैं मानता हूँ ये लोग मन से पिछली शताबनी के सोच वाले लोग है वे टेक्नलोजी को हम महत्व न समगते हैं तो टेक्नलोजी स्विकार करने को तयार है और ये सिरफ EBM में दिखाई दिया ऐसा ने UPI में दिखाया जब हमने कहा है हिंदुस्तान के लोग डिजिटल ट्रांचेक्शन करें जब फिंटेक के दुनिया में आज इदुस्तान का नाम हो गया मानने को त्यार रहे हैं आधार आज देश के पहचान बनाया है मैं तो देख रहा हूं कि मुझे कई देश कहते हैं कि हमें आधार के पद्ददी से आगे बढ़ना है आप कैसे मदद कर सकते हैं उस आधार को रोकने के लिए सुप्रीम कोड में बार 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 जाकर के परिशान्य फ़ता आज यानि मूलत है ये प्रगतिर के विरोदी आधुनिक्ता के विरोदी टेक्नोलोजी के विरोदी इंडी अलाइंस हमने देखा है साथियो इस देश के लिए ये भी चिंता का विशह है कि विश्व में भारत के लोकतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयास और कितना एक्स्ट्रीम है मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं कि हम मदर अप डेमोक्रेसी है और ये दुनिया में जाकर बता रहे है ये जो इनकी मनस्ति है भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रति अविस्वात पढ़ा करने का जो उनका शडियंत्र है मैं मानता हूं कि अब दुनिया भी भारत के लोक्तंत्री की विविदता विशालता व्यापकता गहनता इन सब को भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी ऐसे ही इस चुनाव के नतीजे में देख रहा हूं साथियों जब 2001 तारीकों मद्दान पूरा हुआ और चार तारीकों कांटी इस बीच की चीजों को आप देखिए योजना बर्थ तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने क्या भाशा बयान दिये जा देख यहां इखटे होना यहां पहुँचना यहां करना कुछ लोग इस चीज को गंबीर नहीं लेते लेकिन यह बहुत गंबीर है आप भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनाधर करते हो अब परिणाम आने से पहले एक ऐसा माहोल बना दो कि बस आग लगा देंगे हर प्रकार जिन शब्दों का अर्थ यही निकलता है कि उन्होंने देश को उस दिशा में ले जाने का प्रयास किया था लगातार देश को भूमरा करने का प्रयास किया गया देश के लोकों को बाटने का प्रयास किया हरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है कि जादा से जादा लोकों को हम जोड़े तोड़ने के लिए नहीं होता है लेकिन हर प्रकार से कोशिश यही की गया है साथियों मैं मानता हूँ कि दोजार चोबीस के लोकसभा के चुनाओ के जो नतीज़ है हर परामेटर से देखेंगे दुनिया ये मानती है और मानेगी ये एंड ये का महा विजय है और आपने देखा दो दिन कैसा चला चैसे हम तो हार चुके हैं गए सब चारों तब यही दित्ता था क्योंकि उनको अपने कारकरताओं का मोरल हाई करने के लिए ऐसे कालपनी परेव ये करने पड़ रहे हैं और साथियों गढ़ बंदन के इतिहास में अगर आपरों के हिसाब से देखें तो इस सबसे मजबुत गढ़ बंदन की सरकार है लेकिन कोशिस है की गई कि इस विजए को स्फिकार ने करना उसको पराजय के छाया में डुबो के रखना लेकिन उसके ऐसी चीजों की बालमुर्ति हो जाती है और हो भी गई लेकिन देश वासी जानते हैं कि नहम हारे थे नहम हारे है लेकिन चार तारिक के बाद हमारा जो गहवार रहा है वो हमारी वो पहचान बताता है कि हम विजए को पचाना जानते हैं हमारे समस्कार ऐसे है कि विजए की गोद में उन्माद प्रादा नहीं होता है और नहीं पराजीत लोगों के प्रती उपहास करने के हमारे समस्कार है हम विजए को भी पचाते हैं और प्राजीत का भी उपहास करने के विकृती हम नहीं पाते हैं हमारे समस्कार अब किसी भी अबालक को पूछो कि में लोगसभा के चुनाओं के पहरे सरकार के इसकी थी तो कहेगा NDA 24 के नतिजों के पहरे सरकार के इसकी बनी NDA पर हरे कहां से भई पहले भी NDA थी आज भी NDA और कल भी NDA आप सोचिए दस साल बाद भी दस साल बाद भी Congress सो के आगे तो नहीं छुपाई और अगर मैं 14, 19 और 24 तीन चुनाओं को जोड़ करके कहूं Congress के तिन चुनाओं जोड़ूं तो इन तीन चुनाओं में जितनी सीटे ने मिली है उससे जादा हमें इस चुनाओं में मिली है और मैं साब देख रहां खाती हो ये इंडी वालों को अंदाज नहीं है बे धीरे धीरे पहले तो डूब रहे थे अब टेज गती से ये गर्त में जाने वाले हैं साथियों इंडी अलाइंस वाले देश के सामान्य नागरिकों की जो समझ है आज भी वो उसके सामर्थे को समझ नहीं पाए ये समझना चाहते नहीं है भारत के सामान्य व्यक्ति की भी एक समझ है और जो जमीन से जुड़ा रहता है नहीं वो समझ को छूता है समझता है पैचानता है वो बहां नहीं है साथ में इन लोगों का जो बहवार रहा है चार तारीक के बाद मैं आशा करता था कि वे लोकतंतर का सम्मान करेंगे लेकिन उनके बहवार चाह लगता है कि शायद उनमें ये समस्कार आएं इसके लिए मैं और इंतिजार करना पड़ेगा और तो मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता हूँ और ये वो लोग है जो खुद की पार्टी के पीम का अपमान करते है उसके निर्णों को फार देते है खुद की पार्टी को विदेशी में माना आजाए तो उसके लिए चैर नहीं होती थी अब मैं समझता हूँ कि इन सारी स्थितियों में से हम लोगतंतर की मजबूती और जनता जमाद जयनादन के परती आस्था इसको हम साथियों लोगतंतर हमें सबका सम्मान करना सिखाती है विपक्ष में भी जो सांसजीत करके आए है मैं उनको भी बदाई देता हूँ और मैं पिछले दस वर्थ में एक चीज़ मिस कर रहा था की डिबेट पार्टिसिपेशन क्वालिटी अब डिबेट मैं मिस कर रहा हूँ लेकिन मैं आश्या करता हूँ कब इस नया जो सदन बना है वो कमी मुझे खलेगी नहीं शायद हमारे साथी भी राष्ट हूट की नियत के साथ सदन में आएंगे और भने वो विपक्ष में बैठे हूँगे लेकिन राष्ट के विपक्ष में नहीं है हमारे विपक्ष में राष्ट में थो हम सब एक ही पिस हमें है राष्ट में हमारा को पक्ष्विपक्ष नहीं है राष्ट में थो हमें उसे चाहित करो रहा है और मैं आशा करता हूँ कि वो राश्ट हीत की भावना को लेकर के सदन में आएंगे सदन को समरुद्ध देने में वे कुछन को जियोगदान करेंगे सथे 24 का जनादेश एक बात को बार-बार मजबूती दे रहा है बार-बार मजबूती दे रहा है कि देश को आज के वातावरम है सिर्फ और सिर्फ एंडिये पर ही भरोसा है अब जब इतना अतूट विश्वास है इतना भरोसा है तो स्वाबाविक है देश की अपेच्षाएं भी भड़ेगे और मैं इसे अच्छा मानता हूँ और हम सब का कर्तब भी मानता हूँ और इन अपेच्षाओं को पूर्ण करने के लिए और मैंने पहली भी कहा था कि जो दस्वर्स हमने काम किया है वो तो ट्रेलर है और वो मेरा तुनावी वाक्या नहीं था यह मेरा कमिट्मेंट है हमें और तेजी से और विस्तार से और तेज गती से देश के आकांशाओं को पूर्ण करने में रख्ती फर्मी बिलम नहीं करना है जनता जनारण चाहती है हम पहले से ज़्यादा डिलीवर करें जनता चाहते हैं हम खुदी हमारे पुराने रखोर तोड़े और मैं साथियों एक तरफ एंडिये रखो दूसरी तरफ भारत के लोगों के सपने और संकल्पों को रखो तो मैं कहूंगा एंडिये न्यू इंडिया डेवलप इंडिया एस्पिरेशनल इंडिया और इसी केस इसी सपने और संकल्पों को पुरा करना ये हम सब का संकल्प भी है कमिट्मेंट भी है और हमारे पास रोड मैप भी है साथियों एंडिये ने हमेशा करप्शन फ्री है रिफाम ओरियेंटे स्थीर सरकार देश को दी है जब जब हमें अफसर मिला हम लोगों ने काम किया है उसके सामने कॉंग्रेस नेतुरूत वाली यूपिये अब उन्होंने पुरानी अपनी छबी सुधारने के लिए नाम बदल दिया लेकिन पहचान गोटालों की है आए दिन गोटाले यही पहचान दही है और नाम बदलने के बावजुद भी देश उनके गोटालों को नहीं भुलाएं उनको नकारा और मैं कह सकता हूं साथियों हिंडी एलाइंस वालों ने एक व्यक्ति का उपोज करने के वन पॉइंट एजंदा के कारण देश की जंता ने उनको ही ओपोजिशन में बिठा दिया है एंडी ये विख्सी भारत इस संकल्प को लेकर के चुनाओं में गया था देश के लिए सकारात्मक्ष सोच को लेकर के गया था देश की युवाँ शक्ति के सामर्थे काव समझ करके नए अउसरों को लेकर के देश को आगे बढ़ने की बात लेकर के गया था जब की हमारे सामने जो लोग पे भरम पहलाना जूट पहलाना यही गुमरा करने वाले काम यही करते रहेते अब एंडी ये और उनका कारण देखें इवान नामांकन में जाएंगे तो भी आपको देखेगा उनका चुनाव प्रचार उनका नामांता है हम लोगों का एक एक दरश्य देख लिज़े और उनका एक एक दरश्य देखी कितना बड़ा अंतर है हर चीज में उनका करेक्टर दिखाई देता है और क्या रहा फोटोगाप के लिए तो उनके एलाइंस गोशित कर दिया लेकिन कितने ही राज्यों में वो आपस में लड़ते रहे हैं चुनावी जंग में एक दूसरे की पीट में चुरा बहुंपे रहे हैं कभी उनका ने कहा कि यह तो हमारे वैचारी के ऐलाइंस हैं वो विचाव लिवल पर ठीक है बागी नीचे तो हमारा अपना हम तयार करेंगे और अब फिर वोनों है कहां कि हम तो सीट के आजार पर एलाइंस करेंगे टोटल न भी करें यह भी खेल खेला और अभी अभी तो चुनाव कुनाव शुरू कर दिया कि यह तो हमारा अपना अपना है यह भी शुरू कर दिया याने मैंने बहुत पहले कहां था कि आप देख लेना चार जून के बाद बिख्राव शुरू हो जाएगा और वो शुरू हो चुका है इसका मटलब यह हुआ कि वो सिर्फ और सिर्फ सत्ता सुख के लिए एक दुसरे का साथ देने की कोशिश करते थे लेकिन उनमें उनका अगर स्वार्थ निश्टित होता तो तो साथ देना वरना नहीं देना यह करक्टर था साथियों यह लोग कितने ही बड़े जूटे बोलते रहे हैं और आप देखिए चुनाओ के समय उन्होंने देश के सामाण